श्री सदगुरु महाराज की जय। महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का प्रवचन, आखिर हमारे दुख का कारण क्या? इस प्रवचन का दूसरा भाग, महर्षि संतसेवी ज्ञान गंगा से। जिसका उदय होता है उसका अस्त भी होता ही है। जो जन्म लेता है वह मरता भी है, जो फूल खिलता है वह कुमलाता भी है। इस प्राकृतिक नियम व ईश्वर विधान को कौन टाल सकता है? संत कबीर साहब कहते हैं, जो उगए सो अथवै, जामे सो मर जाए, जो चुनिए से ढही पड़े, फले सो कुमलाए। जिस किसी वस्तु की प्राप्ति की हमें आकांक्षा थी वह मिल गई, बड़ी प्रसन्नता हुई। वही वस्तु कुछ दिनों के बाद खो गई व विनष्ट हो गई तो अब हमारी अप्रसन्नता व हमारे दुख की सीमा नहीं रही। क्या यह हमारी निरी मूर्खता नहीं है? देखिए, कोई वस्तु अथवा जो वस्तु हमारे पास पहले नहीं थी, तब तो हम उस वस्तु की प्राप्ति की इच्छा करते थे जिसके मिलने से हमें बेहद खुशी मिली, और अब वह वस्तु नहीं रही तो हम अत्यंत दुखी हो गए। इसका क्या अर्थ हुआ? जिस वस्तु का आरंभ में अभाव था उसका अंत में भी अत्यंताभाव हुआ। यह कौन सी आश्चर्य की बात हुई? मात्र मध्य में थोड़ी देर के लिए मिलन और पुनः बिछुड़न। इस अत्यंत अल्पकालिक मिलन के बाद बिछुड़न पर इतना क्रंदन, क्रोध और चिंता, जिसके चलते सिर धुनने और छाती पीटने लगे, शोक सागर में डूब गए और शरीर सूख कर कांटा हो गया। इतना ही नहीं, चिंता की ज्वाला में जीवित ही जलने लग गए। इसमें लाभ क्या हुआ? सब तो हानि ही हुई। अफसोस, जरा विचारो तो सही। जिस किसी पदार्थ का दो बटे तीन भाग अज्ञात हो और एक बटे तीन भाग ज्ञात हो, तो इन दानों में किसका पलड़ा भारी है, दो बटे तीन का अथवा एक बटे दो का? हम भारी पलड़े की ओर ध्यान नहीं देकर हल्के की ओर आकर्षित होते हैं, उसमें अधिक आसक्ति रखते हैं और उसके नहीं रहने पर रोते पीटते, कलपते और व्यथित होते हैं। यही हमारे दुख का कारण है। जैसे कोई व्यापारी किसी माल का क्रय विक्रय करता है, अर्थात माल खरीदता और बेचता है। चीज़ खरीदने पर घर आती है और बेचने पर बाहर चली जाती है। इस प्रकार चीज़ तो आती और जाती है, किंतु नफ़ा व नुकसान हमारे पास रहता है। वैसे ही सांसारिक जिस किसी जन धन व किसी वस्तु में आसक्ति रखते हैं वह तो चली जाती है, किंतु मुनाफे में हमको मिलता है दुख, शोक, चिंता आदि। जैसे स्वप्न काल में जो कुछ भी देखा जाता है वह स्वप्नावस्था के पूर्व में नहीं था और न स्वप्नावस्था के पश्चात ही रहता है। तो हमें किसमें विश्वास करना चाहिए, किसको सत्य मानना चाहिए? अल्पकालिक स्वप्नावस्था के दृश्य और व्यवहार को अथवा बहुकालिक जागृतावस्था के दृश्य और व्यवहार को? यदि हम बहुकालिक जागृतावस्था के दृश्य और व्यवहार में विश्वास नहीं करके अल्पकालिक स्वप्नावस्था के दृश्य जगत में विश्वास करने लग जाएं, तो क्या इसी में हमारी बुद्धिमत्ता है? और यदि हम तदनुकूल जग व्यवहार भी आरंभ कर दें तो क्या इस संसार के लोग हमें महामूर्ख कहने अथवा पागल कहने से बाज आ सकते हैं? और यदि कोई ऐसा कहे भी तो उनका ऐसा कहना क्या अनुचित होगा? कोई कहते हैं हाय मेरा जवान पुत्र मर गया, कोई कहते हैं मेरी पत्नी मर गई, कोई कहती हैं मेरे पतिदेव इस संसार से चलते बने, हाय मैं अबला पति विहीना होकर कैसे जीवन यापन करूंगी। ओह, अभी हमारी अवस्था ही कितनी हुई थी, अभी तो जीवन के नव यौवन में मैंने पग ही डाला था आदि। कोई कहते हैं अफसोस हमारी सारी संपत्ति नष्ट हो गई, धनहीन जीवन किस काम का, कुछ सूझता नहीं, समझ में कुछ आता नहीं, चारों ओर अंधकार ही अंधकार दिखता है, इससे तो मृत्यु भली आदि आदि। अब विचारिए, जरा शांति चित्त से सोचिए, पुत्र मरा व पत्नी मरी अथवा पति मरे, बात क्या हुई? ये सब हमारे साथ पहले नहीं थे, बीच में मिले, अब फिर नहीं रहे, भूतकाल में नहीं था, वह भविष्य में नहीं रहा, फिर चिंता और शोक क्यों? जिस समय हम लोग रेलगाड़ी में यात्रा करते हैं तो उस समय एक ही कंपार्टमेंट में कितने लोग न जाने कहाँ कहाँ से आ आकर बैठ जाते हैं। थोड़ी देर एक साथ बैठने पर मधुर वार्तालाप होने से आपस में प्रेम भी हो जाता है। किंतु जिनका टिकट जिस स्टेशन तक का होता है उस स्टेशन के आने पर बिना किसी के कहे सुने वे स्वयं वहाँ उतर जाते हैं। हम उनको अपने साथ रख नहीं सकते। इसी भांति एक परिवार रूप गाड़ी के डिब्बे में हम लोग न जाने कहाँ कहाँ से आकर माता पिता पति पत्नी पुत्र पुत्री भाई बहन आदि के रूप में बैठ गए हैं, जिनका आयु रूप टिकट जिस समय समाप्त हो जाता है उसी समय वे हमारा साथ छोड़कर चल देते हैं। उनको कोई नहीं रोक सकता। फिर इसमें रोने धोने की आवश्यकता क्या पड़ी, और रोने पीटने से आखिर होगा ही क्या। एक बड़ी मधुर कथा है। राजा चित्रकेतु की हजारों रानियां थी, किंतु पुत्र एक भी नहीं था। एक समय नारद मुनि और अंगिरा ऋषि आए। राजा ने बहुत आदर सत्कार करके उच्च आसन पर बिठाया और उनसे पुत्र के लिए प्रार्थना की। मृषा न हो ही देव ऋषि बानी। उन ऋषि मुनि के आशीर्वाद से एक लड़का हुआ। रानियों में ईर्ष्या हो गई कि अब राजा हम लोगों को प्यार नहीं करके केवल इसी रानी का आदर सत्कार और इसी को प्यार करेंगे। इस हेतु अन्य रानियों ने मिलकर उस शिशु को विष दे दिया। लड़का मर गया। संपूर्ण राज परिवार में शोक छा गया। राजा बहुत चिंतित, शोकित और व्याकुल होकर पुत्र शोक में विलाप करने लगा। संजोगवश उसी समय पुनः नारद मुनि वहां पहुंचे। राजा ने उनसे पुत्र जीवित करने की प्रार्थना की। राजा की दयनीय दशा देखकर नारद मुनि उस मृत शिशु से कहने लगे, लड़के, तुम्हारे माता पिता रो रहे हैं, तेरे लिए विकल हो रहे हैं, तेरे हृदय में तनिक भी दया नहीं आती। लड़का बोला, मुनिवर, मैं किन किन पर दया करूं? मैं जहाँ जहाँ जाता हूँ वहाँ वहाँ मुझे माता पिता मिलते हैं। इनकी तरह कितनी माताओं और कितने पिताओं को मैं पहले छोड़ चुका हूँ। जो रहने योग्य नहीं है उसको कौन रख सकता है, और जो जाने योग्य नहीं है उसको कौन ले जा सकता है। भगवान श्री कृष्ण गीता अध्याय दो बटे सोलह में कहते हैं, नास्तो विद्यते भावो नाभावो विद्यते सतः। अर्थात जो असत है उसका अस्तित्व कैसा और जो सत्य है उसका अभाव कैसे। असत अनित्य, परिवर्तनशील और नाशवान है, अतएव कभी न कभी उसका नाश होना सुनिश्चित है। उसके लिए शोक कैसा। और जो सत्य, नित्य, अपरिवर्तनशील और अनाशी है उसका कभी नाश होगा ही नहीं, फिर चिंता किस बात की। शरीर मर्त्य है और आत्मा अजर अमर अविनाशी है। यह न काटी जा सकती है, न सुखाई जा सकती है और न भिगोई जा सकती है। यह नित्य है, सर्वगत है, अस्थिर है, अचल है और सनातन है।
पुनः भगवान कहते हैं, हे अर्जुन, यदि तू इसे सतत जन्मने और मरने वाला माने तो भी तुझे शोक करना उचित नहीं, क्योंकि जन्मे हुए के लिए मृत्यु और मरे हुए के लिए जन्म अनिवार्य है। अतः जो अनिवार्य है उसके लिए शोक करना उचित नहीं। अथ चैनं नित्यजातं नित्यं वा मन्यसे मृतं तथापि त्वं महाबाहो नैव शोचितुमर्हसि। जातस्य हि ध्रुवो मृत्यु ध्रुवं जन्म मृतस्य च तस्माद् परिहार्यार्थे न त्वं शोचितुमर्हसि। गीता दो अध्याय छब्बीस श्लोक छब्बीस सत्ताईस। यह बात तो हुई द्वापर युग की, किंतु इसके भी पूर्व त्रेता युग की एक घटना है जो मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम से संबंधित है। रामचरितमानस के किष्किंधा कांड में यह प्रसंग आया है। भगवान श्री राम के बाण से जब बलशाली बाली मारा जाता है, तब उसकी पत्नी तारा देवी बिलखती हुई भगवान के सम्मुख उपस्थित होती है और फूट फूट कर रोने लगती है। भगवान कहते हैं, देवी तू रोती क्यों है? किसके लिए रोती है? पंच भौतिक शरीर के लिए? यह शरीर तो तुम्हारे सम्मुख विद्यमान ही है, कहीं तू जीवात्मा के लिए तो नहीं रो रही है। यदि जीवात्मा के लिए ही तेरा यह करुण क्रंदन है तो यह अनुचित बात है, क्योंकि यह तो नित्य कूटस्थ शाश्वत पुरातन और अविनाशी है। शरीर के नाश होने से इसका नाश नहीं होता। क्षितिजल पावक गगन समीरा, पंच रचित यह अधम शरीरा, परगट सो तनु तब आगे सोवा, जीव नित्य तू के ही लगी रोवा। तारे जरा सोच तो सही, तुम जैसी विवेकशीला साध्वी नारी के लिए यह हृदय विदारक क्रंदन शोभा नहीं देता। भगवान का अमृत वचन तारा के जले हृदय में मरहम पट्टी का काम करता है। वह समझ जाती है और भगवान की शरणागति स्वीकार कर अपने पुत्र अंगद को उनके चरणों में चढ़ा देती है। यह है ज्ञान, विवेक और विचार की बात। भगवान प्रसन्न होकर अभय वर प्रदान करते हैं। इस प्रवचन का शेष भाग अगले प्रवचन पाठ में। श्री सदगुरु महाराज की जय।